हेलो दोस्तों, तो चलिए आज की इस video में हम डिस्कस करते हैं अबाउट डिफ्रैक्शन कंडीशन, या फिर आप कह लो Bragg's law in reciprocal lattice, ठीक है, क्योंकि ब्रैग्स लॉ ही एक्चुअली डिफ्रैक्शन कंडीशन होती है ना, ठीक है, जब हमको नॉन जीरो इंटेंसिटी कॉरेस्पॉन्डिंगली नज़र आती है, है ना। चलो स्टार्ट करते हैं। जस्ट इमेजिन कि आपका uh, जो क्रिस्टल है, राइट, वो एज अ ग्रेटिंग काम कर रहा है, है ना, at sufficient kind of stable equilibrium पर, है ना। यहाँ से incident x ray I with some K I vector, ठीक है, इंसिडेंट वेव वेक्टर कुछ ऐसा था, टकराई चली गई with K D vector, some some diffracted wave vector, ऐसा के डी वेक्टर, ठीक है, ओके। यहाँ पर uh, अगर के आई वेक्टर को एक्सटेंड करा जाए तो इनके बीच में of course two two theta angle होगा, ठीक है, ओके। एंड यहाँ पर अब हम Derivation पार्ट स्टार्ट करते हैं, राइट। या तो आप लाउज मैक्सिमम और उस उस वाले पार्ट से डायरेक्टली इसको डिस्कस कर सकते थे, ठीक है, कि just saying K I vector to be this, है ना, एक्सटेंड हमेशा कर सकते हैं वेक्टर को। तो जी वेक्टर से इस इस वेक्टर को हम जी वेक्टर कहते हैं, that will be equal to, ठीक है, ट्राइंगल लॉ ऑफ वेक्टर से simple K D vector minus K A vector आएगा, and this is the Bragg's law, ठीक है। लेकिन एक बहुत देसी तरीका हो गया, है ना। आओ अच्छे तरीके पे बात करते हैं, मतलब मैथमेटिकल वे पर थोड़ा बात करते हैं। एम्पलीट्यूड ऑफ स्कैटर्ड वेव, ठीक है, क्या होगा, it will be given as basically यहाँ पर हम uh, कुछ कॉन्स्टेंट फैक्टर्स भी होंगे, हम एग्जैक्टली किस डेफिनेशन को लेकर चल रहे हैं उस पर बात नहीं कर रहे, ठीक है। इंटीग्रेशन, uh, ये आपका क्रिस्टल डेंसिटी है in in the direct lattice या फिर पोजिशनल स्पेस में कह लो, और e power iota K D vector minus K I vector dot R vector, and of course e power iota के साथ में जो होता है उसको अपन फेज कहते हैं, this is the phase part. अब यहाँ पर दोस्त, यहाँ पर हम इस चीज़ का फूरियर ट्रांसफॉर्म करते हैं, ठीक है। अब फूरियर ट्रांसफॉर्म की एक बेसिक डेफिनेशन ये यूज़ कर रहे हैं, और यहाँ कांस्टेंट अलग अलग टाइप की डेफिनेशन में लोग अलग अलग यूज़ करते हैं। कोई one by root two pi use करता है, कोई वन बाई टू पाई भी यूज़ करता है, कोई वन ही यूज़ करता है, ठीक है। वो जस्ट अलग अलग काइंड ऑफ डेफिनेशन होती है, फाइनल कंक्लूजन सभी से सेम आता है, ठीक है, ओके। तो यहाँ से uh, इसका, इस चीज़ का क्रिस्टल डेंसिटी का जब हम फूरियर ट्रांसफॉर्म कर रहे होंगे, right, we will get something like this, we will get something like this, right. And Fourier transform of this crystal density is nothing but the form factor. Intensity में आप सभी को याद होगा फॉर्म फैक्टर के बारे में हम डिस्कशन करते हैं, तो ये form factor is nothing but the Fourier transform of the crystal density in direct lattice, ठीक है। तो दोस्त अगर हम इस चीज़ को, इस चीज़ को अगर हम यहाँ उठाकर पुट कर दें, and of course we know G vector जो आपका है, ठीक है, it is not a continuous thing. ये जो ट्रांसलेशन वेक्टर आपका है रेसिप्रोकल स्पेस में G vector, it is not a it is not a it is not a continuous thing, ठीक है, ये डिस्क्रीटनेस में एग्जिस्ट करता है, ठीक है, पॉइंट्स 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 पॉइंट्स, ये डिस्क्रीटनेस में एग्जिस्ट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर अपन एक समेशन साइन यूज करके इसको अंदर घुसाते हैं। जैसे हम इसको अंदर इनपुट करेंगे, इसको पुट करेंगे, तो we will have something like this, ठीक है, we will have something like this. Delta K हमने क्या लिखा है, इस चीज को जो था ना ऊपर K D minus K I vector ना, उसको डेल्टा के बोल दिया हमने, डेल्टा के वेक्टर ऐसा करके, ठीक है। अब यहाँ से समेशन ओवर जी वाला पार्ट था, इसको थोड़ा साइड में लो। अब ये जो पार्ट है इतना, right, of course we can write this, this is nothing but the integral form of Dirac delta. ये डेल्टा फंक्शन का ही इंटीग्रल फॉर्म है, as you can all see, ठीक है। तो uh, हमको पता ना एक जनरल डेफिनेशन डेल्टा फंक्शन की ये आती है, मान लो डेल्टा फंक्शन ये है, इसका फोरियर ट्रांसफॉर्म करा, वी ऑब्टेन्ड समथिंग। अब उस चीज़ का इनवर्स फोरियर ट्रांसफॉर्म करो तो वहाँ से two pi delta equal to ये चीज़ मिलता है। तो integral form of Dirac delta ऐसा करके लिख देते हैं। ये जस्ट मैंने वन डायमेंशन में एक जस्ट समझाने के लिए बताया, ठीक है। तो इसका, इसका actually this is nothing but the integral form of this Dirac delta. तो इसकी जगह मैं ये लिख देता हूँ सीधा, just by comparing, directly by comparing, ठीक है। तो यहाँ पर ये चीज़ नॉन जीरो हो, इसकी इकलौती कंडीशन क्या है कि डेल्टा फंक्शन के अंदर जो पार्ट है, मतलब this thing must be equal to this thing, ठीक है। Otherwise delta function will always give you zero, ठीक है। एंड शुरुआत हम क्या लेकर चले थे इसको, एम्पलीट्यूड ऑफ स्कैटर्ड वेव, यानी कि amplitude of scattered wave zero ना मिले, नॉन जीरो मिले, इसकी कंडीशन क्या आ रही है, delta K equal to G. यही है ब्रैग्स लॉ इन रेसिप्रोकल स्पेस। इसी को दूसरे शब्दों में भी लिख सकते हो, K D vector equal to G vector plus K I vector, ऐसा करके। एंड सिंस इन दोनों का मैग्नीट्यूड सेम है, इलास्टिक स्कैटरिंग की बात करती करी जाती है, काइंड ऑफ रेले स्कैटरिंग की यहाँ पर बात करी जाती है, है ना, मतलब वहाँ पर एनर्जी सेम रहेगी, ठीक है, ऐसा करके। तो टू पाई बाय लैम्डा ऐसा करके, ठीक है, we can just write it. तो यहाँ पर K D vector equal to G vector plus K I vector लिख सकते हैं। अब दोनों साइड आप क्या करो, के डी वेक्टर और के डी वेक्टर से डॉट प्रोडक्ट कर दो। तो K D vector dot K D vector क्या होगा, के डी वेक्टर के मोड का स्क्वायर, और इस साइड क्या था, इस चीज़ का इसी चीज़ के साथ डॉट प्रोडक्ट करा दो, है ना। We can mathematically do this, it is not wrong, ठीक है। तो यहाँ से आ, कुछ जैसे के डी वेक्टर के मोड का स्क्वायर, के आई वेक्टर के मोड का स्क्वायर, ये आपस में कैंसिल हो जाएगा, and you will get this कि जी वेक्टर के मोड का square plus two K I vector dot G vector के मोड का square, it is equal to zero. This is the most popular form of Bragg's law, ठीक है, राइट। और यहीं पर relation between the interplanar separation या इंटरप्लेनर स्पेसिंग एंड जी वेक्टर के मैग्नीट्यूड, इनके बीच में भी एक रिलेशन आप ऑब्टेन कर सकते हो, ठीक है। This is the general form, this is the general form, this is the general relation, this is the most general relation, ठीक है। आप इसको मतलब इमेजिन भी कर सकते हो कि हमने कैसा ऑब्टेन करा। क्यूबिक सिस्टम या फिर ऑर्थोरोम्बिक सिस्टम मान लो, मैं कह रहा हूँ ऑर्थोरोम्बिक सिस्टम मान लो, आ, लेकिन समझना क्यूबिक सिस्टम के लिए थोड़ा ज़्यादा आसान पड़ेगा। कैसे मैं आपको बताता हूँ। कंसिडर करो क्यूबिक सिस्टम के बारे में बात करें, लेट अस कंसिडर, ठीक है। तो इंटरप्लेनर सेपरेशन इस तरीके से दिया जाता है where A B C are equal. आप ऐसा भी लिख सकते थे, A by under root H square plus K square plus L square, ऐसा भी आप लिख सकते थे, ठीक है। And G vector is defined as this, clear है। यहाँ पर capital A B C vector क्या होते हैं सभी को पता है, जैसे कैपिटल ए वेक्टर क्या होगा, ये होगा, हम्म? और क्यूबिक सिस्टम में सिंपल क्यूबिक मान लो फॉर एग्जांपल, सिंपल क्यूबिक के केस में क्या होगा, राइट, स्मॉल ए वेक्टर क्या होगा, A I cap, small B vector क्या होगा, A J cap, small C vector क्या होगा, स्मॉल ए के कैप, ठीक है। तो यहाँ पर, यहाँ पर ये पूरी चीज़ क्या बन जाएगी आपकी, two pi by I cap. अगर मैं इस ए वेक्टर की जगह इसको पुट करूँ, यहाँ पर ए वेक्टर की जगह मैं इसको पुट करूँ two pi by I cap, ठीक है, तो मेरे भाई आप यहाँ पर, आप यहाँ पर एक one to one correspondence, correspondence देख सकते हो कि डी में और इसमें क्या रिलेशन आएगी, आपको ये बिल्कुल साफ साफ नजर आ जाएगा।
जी वेक्टर का मैग्नीट्यूड लिख कर देखो एक बार, आपको साफ साफ नजर आ जाएगा कि ऐसा, कि ऐसा होता है, ठीक है। And this is the general discussion, it is not the general most discussion. जब हम ए बी और सी वेक्टर को परपेंडिकुलर ट्रीट कर रहे हैं उस केस में लिखा जा रहा है, ठीक है, मतलब ऑर्थोगोनल वाले केस में लिखा जा रहा है, ठीक है। आ, ये हमारा जनरल है, ये हमेशा ट्रू होगा, ठीक है। तो this was all about today. Thank you so much दोस्तों, thank you so much and, uh, happy learning. I hope ये छोटे-छोटे कैप्सूल्स आपके अच्छे लग रहे होंगे, है ना। तो दोस्तों मिलते हैं बहुत सारे अदर टॉपिक एंड इंटरेस्टिंग चीज़ों के, uh, डिस्कशन करने के बाद। तब तक के लिए सभी लोग अपना ध्यान रखें। Thank you so much and happy learning.
And अगर ये फंक्शन जो है वो वन वन इसका मतलब कि कार्डिनलिटी रहती है।